सर जी आज जो है ना यहाँ पर हम softener लगाने वाले हैं, वो भी Digital वाला। ये सामने जो आपका नज़र में आ रहा है ये सॉल्ट टैंक है। इसमें थोड़ा सा यहाँ क्रैक है, मतलब ये सारा चीज़ जो है बहुत पहले से मंगाया हुआ है, पड़ा है यहाँ सब कुछ। तो इससे हम फिटिंग करेंगे, पूरा कंप्लीट आपको दिखाएंगे कैसे पाइपलाइन system fitting किया जाता है और क्या-क्या चीज़ आपको ज़रूरत पड़ेगा, वो सारा चीज़ दिखाएंगे। सबसे पहले हम छोटा-छोटा सामान को खोल लेते हैं और आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर हम सब डाल दिए, ये देख लीजिए, ये जो है आपका प्रेशर मीटर है, मतलब कितना क्रेजी प्रेशर उठता है। अब ये जो है लो प्रेशर स्विच है, जिसका बॉक्स कुछ इस तरीके से आता है, ठीक है। आप इसके अंदर क्या है इसे भी हम खोल कर देख लेते हैं। ये जो है स्वान नेट बल्ब है। स्वान नेट बल्ब का भी क्या काम है वो भी हम बताएंगे बहुत अच्छे तरीके से। इसमें एम वगैरह भी दिया है, लेकिन आपको काम जो दिखाएंगे वो थोड़ा अलग दिखाने वाले हैं। तो चलिए सभी चीज़ हम दिखाते हैं। अब ये बड़ा वाला बॉक्स में क्या है वो भी खोलकर देख लेते हैं। ये भी हम भी पहली बार फिटिंग कर रहे हैं, ये जानकर रखिएगा, ठीक है। ये है आपका हेडर जो softener के ऊपर लगने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए इसका Digital system है, मतलब ऊपर से ही आप सब कुछ कंट्रोल कर सकते हो। कुछ इस तरीके का है। यहाँ पर थ्रेड वगैरह दिया है, आउटलेट इनलेट का ऑप्शन है, जैसे कि यहाँ देख लीजिए इन लिखा है और यहाँ पर आउट का ऑप्शन लिखा हुआ है, मतलब ये दोनों में पाइपलाइन का मेन कनेक्शन होएगा। इसमें वाइसर वगैरह है, केबल है। अब चलिए softener के अंदर जो पाइप है हम उसे निकाल लेते हैं। पाइप के अंदर दो रिड्यूसर है, देख लीजिए ये जो रिड्यूसर है ना, ये वाले को हम निकाल लेंगे और इसे आपको हेडर में फिट करना पड़ेगा। ये वाला सॉल्यूशन से फिटिंग है, इसे आपको खोलने का ज़रूरत नहीं है, वैसे ही का वैसे ही रहेगा। और इसके अंदर वापस पाइप को डाल देना है। थोड़ा सा यहाँ पन्नी डिस्टर्ब कर रहा है तो थोड़ा सा यहाँ फाड़ देंगे ऊपर की साइड, क्योंकि ये फिटिंग करने वाला हूँ हेडर, इसकी वजह से। अब इस पाइप को हम अंदर डाल देंगे पहले। अब softener जो है हम उसे स्ट्रेट कर लेते हैं। अब इसके अंदर जो है हमें हेडर का काम करना है, इसे हम बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और उसके बाद इस हेडर में जो है आपका ये रिड्यूसर जो है, इस रिड्यूसर को फिट करना है। देख लीजिए यहाँ पर लॉक system है और यहाँ पर भी इस तरीके से हेडर में लॉक का system दिया है। तो क्या करना है, इसे हम उसमें प्रेस करके फिट कर लेंगे, बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगा। आपको प्रेस करने के बाद इसे जो है आपको थोड़ा सा लेफ्ट राइट में घुमा के देखना है, फिट हो जाएगा। आप देख लीजिए इसे हम पकड़ कर आपको दिखाते हैं, ये बिल्कुल स्ट्रांग हो चुका है। तो ये आप खुलेगा नहीं। आप इसको क्या करना है, softener में फिटिंग करना है। उससे पहले यहाँ पर जो है softener के हेडर में जो है इस वाइसर को आपको निकालना है, नहीं तो लीकेज कर जाएगा। और इस हेडर में आपको यहाँ पर ये वाइसर को अच्छे तरीके से सेट कर लेना है। अब ये सेट करने के बाद जो है यूपीवीसी पाइप है उसके अंदर इस रिड्यूसर को फिट करना है और ये वाला जो हेडर है आपको इसको अच्छे तरीके से टाइट कर देना है। बाकी आप चैनल में नए हो तो चैनल को subscribe करिएगा जरूर, और वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी वीडियो अच्छा नहीं लगता तो डिसलाइक जरूर कर दीजिएगा। बाकी हमारा facebook page D R plumber में देख रहे हो तो फॉलो जरूर करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए। और YouTube में देख रहे हो ABCD SAB kuch चैनल में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है फेसबुक पेज का, तो वहाँ पर जाके आप फॉलो करके सपोर्ट भी कर सकते हो। अब ये जो है अच्छे तरीके से पूरा टाइट हो चुका है।
कंप्लीट। आप यहाँ पर इनलेट आउटलेट का जो ऑप्शन है आपको देख रहे हो, इसे हम फिटिंग करने वाले हैं। अब चलिए कमाल का चीज़ दिखाते हैं। यहाँ देख लीजिए दो छोटा छोटा वाइसर है और ये जो है एडजस्टिंग निपल है। इसे आप मेंटेनेंस करने के लिए बहुत आसानी होगा। इसमें देख लीजिए एक छोटा सा पंखा है, बहुत मस्ती घूम रहा है। ये जो है हमारा आउटलेट में फिटिंग हो जाएगा। इसे फिटिंग जो करेंगे हम आपको अभी दिखाएंगे इसका खासियत क्या है, ठीक है। ये दोनों सेम सिस्टम का है, इसमें पंखा नहीं है जो हमारा इनलेट में लग जाएगा। तो चलिए इसे हम फिटिंग कर लेते हैं। क्या करना है, इसमें वाइसर देना है सिंपल सा। यहाँ पर टेबलम टेप का ज़रूरत नहीं है। वाइसर दो और फिटिंग करो। पंखे वाला आउटलेट में यहाँ पर फिटिंग कर लेना है। हाथों से टाइट कर दो, हल्का सा पाना भी लग सकता है तो लगा दीजिए अगर हाथ से आपसे टाइट नहीं हो रहा है। अब इसका खासियत क्या है देख लीजिए, ये क्लिप को खोलेंगे और इसे जो है हम अलग डायरेक्टली कर सकते हैं। इसे हम क्या करेंगे, अगर हमारा कहीं पाइपलाइन में लीकेज होता है या फिर कुछ मेंटेनेंस होगा ना, तो इस पूरा झाड़ को हम नहीं खोल के सिर्फ इसे खोल देंगे तो हमारा पाइपलाइन बिल्कुल अलग हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पर ये टाइट कर सकते हैं। अब टाइट करने के बाद इसे हम फिर से यहाँ पर लगा देंगे और लगाने के बाद इस क्लिप को जो है ऊपर से प्रेस कर देंगे। ये लीकेज भी नहीं होगा, वाइसर सिस्टम है तो लीकेज नहीं होगा। आप ये दोनों को हम स्ट्रेट कर देंगे। ये हो चुका है हमारा यहाँ फिटिंग। आप यहाँ पर देख लीजिए एक कनेक्शन पाइप जैसा है जिसे हम लेवल पाइप बोलते हैं। इसमें हम यहाँ नट फिटिंग करेंगे और इसमें दो नोजल है, एक यहाँ पर इसे फिटिंग कर देंगे और वाइसर को यहाँ पर भी देके टाइट कर सकते हो या फिर इसके अंदर भी आप रख सकते हो। तो हम यहाँ इसके अंदर वाइसर को रख देते हैं। भाई साहब इसके अंदर तो वाइसर रखा नहीं जा रहा है, स्क्रू ड्राइवर से लेके रखना पड़ेगा, तो रख दिया हूँ। अब इस हम पाइप को कनेक्ट कर लेंगे। ये पाइप किस में जाएगा मालूम है आपको, सॉल्ट टैंक है ना, उसके अंदर इसमें कनेक्शन होएगा। ये पाइप जो है आपका ब्लू कलर का, इसे आपको क्या करना है, इस तरीके से टाइट कर देना है तो कंप्लीट हो जाएगा। थोड़ा अच्छे से टाइट करिएगा और ऐसा नहीं पाना में बहुत ज़्यादा ज़ोर से टाइट करना पड़ेगा। आप चलिए Softener जहाँ रहना चाहिए वहाँ पर हम रख देते हैं और इसका पाइपलाइन पूरा कंप्लीट हम फिटिंग करते हैं और थोड़ा-थोड़ा चीज़ सभी चीज़ हम बताते हैं। अब इसको हम खोल लेते हैं क्योंकि वहाँ पर मुझे फिटिंग करने में आसानी नहीं होगा। अब इसमें हम क्या करेंगे, सी पी वी सी का काम कर रहे हैं, आप यू पी वी सी का भी काम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पर सी पी वी सी का चलता है तो हम सी पी वी सी का काम कर रहे हैं। अब इसे हम जो है पूरा टाइट कर चुके हैं। यहाँ पर देख लीजिए ये जो है प्रेशर मीटर है। अब इसे हम टेबलम टेप देकर टाइट कर देंगे। ये जो है ना भाई साहब एडजस्टिंग करने में काफ़ी टाइम चलेगा है समझने में, मतलब कौन सा कहाँ लगेगा, क्योंकि सभी का थ्रेड सेम है। अब इसमें टेबलम टेप देना नहीं पड़ेगा क्योंकि इसमें वाइसर है। तो ये जो है लो प्रेशर मीटर है, इसका काम बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आपका प्रेशर नहीं आ रहा है तो ये बता देगा और आपका मीटर को जो है पूरा हेडर को बंद कर देगा। और ये जो है हमारा टेबलम टेप जहाँ लग रहा है ये आपका ड्रेन वाला है, जिसमें आपका थ्री फोर बाई आधे का एफ टी ए लग रहा है सी पी वी सी। आप यू पी वी सी भी फिटिंग कर सकते हो, दोबारा बोल दे रहा हूँ। अब यहाँ पर एफ टी ए लगेगा, लेकिन इस मीटर को हमें हटाना पड़ेगा क्योंकि टेबल टेप लगाया नहीं जा रहा है, इसे हटा दिया हूँ। अब ये सारा चीज़ जो फिटिंग हो रहा है ना, इनलेट वाला लाइन में फिटिंग हो रहा है, ध्यान रखिएगा। ये आउटलेट वाला लाइन में नहीं, इनलेट वाला लाइन में ये सारा फंक्शन जो सेटिंग हो रहा है। इसमें एक वाइसर भी है एफ टी में, टेबल टेप नहीं भी देंगे तो लीकेज नहीं होगा, फिर भी हल्का सा दे दिया हूँ, आप देखे हो, ज़्यादा नहीं दिया हूँ, ठीक है। अब चलिए आउटलेट वाला में भी एफ टी ए लगा लेते हैं।
अब एफ टी फिटिंग हो चुका है पूरा कंप्लीट। आप इनलेट वाला में जो फंक्शन है पूरा कंप्लीट, इसे यहाँ लगा कर इसे हम क्लिप यहाँ लगा देंगे। अब ये जो है पूरा हमारा सेटिंग हो चुका है। आप क्या करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए ड्रेन का एक पॉइंट दिया है जिसमें हमें एफ टी ए लगाना है। इस एफ टी को यहाँ पर हम लगा देते हैं। भाई साहब बहुत छोटा छोटा चीज़ है, ध्यान देना पड़ेगा। और एक बार ये वीडियो आप कंप्लीट देख लेंगे ना तो ये Softener आप आराम से लगा सकते हो किसी को ना बुलाते हुए। अब ये जो है हमारा swan net valve, swan net valve का काम क्या है मालूम है? अगर आपका प्रेशर ज़्यादा हो जाता है जितना मशीन में चाहिए, तो वो प्रेशर जो है ज़्यादा वाला जितना system है वो वाला ये ऑटोमेटिकली ड्रेन कर देगा, तो ये फ़ायदा होगा। तो इसमें हम जो है एम सब कुछ टाइट कर लेते हैं और इसे हम फिटिंग कर लेते हैं। ये जो है हमारा इनलेट वाला जो फंक्शन था ऑप्शन जहाँ पर एफ टी ए लगा था, तो उसमें हम इसे फिटिंग कर लेंगे। और देखते रहिए फिटिंग का system, जहाँ जहाँ जो चीज़ रहेगा वो सारा चीज़ हम बता देंगे। अब यहाँ पर यूनियन जॉइंट भी देना पड़ेगा, जो हमारा ड्रेन लाइन है ना एक, उसे और स्वान नेट वाल्व का लाइन दोनों को हमें इंटर कनेक्शन करके एक आउटलेट लाइन ले जाना है ड्रेन लाइन के लिए। अब ये जो है हमारा ड्रेन का पॉइंट है, इसमें हम यहाँ पर एक यूनियन जॉइंट दिए हैं। अब इसे हम स्ट्रेट कर लेंगे और स्वान नेट वाल्व जो है उसे हम यहाँ पर इसमें कनेक्ट करेंगे। और Softener से इतना दूर कम से कम बनाकर आपको आउटलेट उतारना है, बिल्कुल साटा कर नहीं। हो सके तो आपका ऑप्शन अच्छा है, कहीं पोजीशन है दीवार में चिपका कर लेने का, तो वहाँ पर दीवार में आप चिपका कर भी ले सकते हो। अब चलिए इसे हम फिटिंग करते हैं और आप देखिए। सर जी यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान दीजिए, हमारा यूनियन का बाला में सॉल्वेंट हल्का सा लग चुका है, तो उसे कभी ऐसा मत छोड़िएगा, क्योंकि ये जो रह जाएगा ना, अगर आप टाइट दे देंगे बाद में वो बाला जो है खुलेगा नहीं, सॉल्वेंट से चिपक जाएगा और आप पाना से भी लगाएंगे ना वो खुलेगा नहीं। तो यहाँ पर हमारा दोनों इंटरकनेक्शन हो चुका है, स्वान नेट का ओवर प्रेशर और ड्रेन का दोनों इंटरकनेक्शन करके इसे हमें ड्रेन में लेके जाके कनेक्शन करना है। यहाँ पर एक कमाल का चीज़ देख लीजिए, यहाँ दो एनआरबी है, दो एनआरबी जो है हमारा वर्टिकल में लगेगा, लेकिन एक एनआरबी वर्टिकल में लगना नहीं चाहिए। कौन सा? जो स्विच चेक बल्ब है, ठीक है, तो वो हम वर्टिकल में लगा रहे हैं, सिर्फ एक ऑप्शन से लगता है और स्विच चेक बल्ब का प्रेशर ज़्यादा होता है, ठीक है। ये जो है हमारा मल्टी चेक बल्ब, जो हम अभी फिंगर दिखा रहे हैं, इसे मल्टी चेक बल्ब बोलते हैं। ये हमारा वर्टिकल हॉरिजॉन्टल में लगा सकते हो, लेकिन ये जो है हमारा हॉरिजॉन्टल में लगेगा, लेकिन हम वर्टिकल में लगा रहे हैं, सिर्फ एक ही ऑप्शन में लगेगा। चलिए आपको दिखा देते हैं, इसे हम पूरा कंप्लीट फिटिंग कर लेते हैं दोनों का सेटिंग वगैरह, और उसके बाद चलिए देखिए आप।
चलिए जी, आपको बताने का समय आ गया है। यहाँ देख लीजिए ये इनलेट है। अब इनलेट में हमारा क्या लगेगा, ये स्विच चेक बल्ब लगेगा। स्विच चेक बल्ब किस लिए लगेगा, क्योंकि ये हमारा नीचे से जाएगा पानी ऊपर की साइड। तो जब नीचे से ऊपर की साइड पानी जाएगा ना, तब स्विच चेक बल्ब आप लगा सकते हो, वो आराम से काम करेगा। और स्विच चेक बल्ब में आपको प्रेशर अच्छा मिलता है, इसके वजह से हम switch check bulb vertical line में वहाँ देते हैं जहाँ नीचे से ऊपर पानी जाता है। और आउटलेट लाइन में यहाँ मल्टीफैक्शन बल्ब दिया हूँ, मल्टीफैक्शन स्विच बल्ब, ओके। और यहाँ दो बल्ब भी दिया हूँ। अब यहाँ पर बाईपास लाइन भी करूँगा। ये वाला system जो है आपको ज़रूर करना है, क्योंकि कभी अगर मेंटेनेंस होता है ना तो ये वाला system आपका बहुत काम आ जाएगा, डायरेक्टली आपका टैंक में पानी चले जाएगा। जब आपका मेंटेनेंस होगा तब आपको दो ऊपर का जो दो बल्ब है जैसे बंद है उस तरीके से बंद करके रखना पड़ेगा, और मिडिल का बल्ब को खोल देने से आपका डायरेक्ट पानी टैंक में चल जाएगा और Softener मेंटेनेंस होता रहेगा। अब हमारा बाईपास लाइन जो है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। ये जो है हमारा इनलेट का लाइन यहाँ कनेक्शन हो रहा है, Softener का इनलेट जो पानी जाएगा हमारा स्टोरेज टैंक से, उसका पॉइंट है। पूरा पाइपलाइन system आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर किस तरीके से है, देख लीजिए। और ये जो है हमारा यहाँ इस साइड देख लीजिए, ये जो है आपका टैंक में चढ़ेगा, जो आउटलेट है हमारा आउटलेट का पॉइंट, ये टैंक का पानी का ऑप्शन है जो टैंक में डायरेक्ट जाके पानी भरेगा। अब यहाँ पर और एक system आपको दिखाते हैं, देख लीजिए। ये जो है हमारा यहाँ एक नल का पॉइंट देना पड़ेगा, जो Softener की तरफ से डायरेक्टली नल आता है, एफटी आता है, सब कुछ आता है। वो इसलिए है क्योंकि कस्टमर जो है वो चेक कर सकते हैं हमारा पानी कितना सॉफ्ट आ रहा है या फिर हार्ड आ रहा है। इसकी वजह से यहाँ एक नल देना पड़ता है जो Softener खुद प्रोवाइड करता है कंपनी के तरफ से। अब इसे आपको सिर्फ सिंपल है फिटिंग कर देना है, कहीं एक ऑप्शन लगा के आउटलेट वाला लाइन में, इनलेट वाला लाइन में नहीं, तो ये चीज़ का ध्यान रखिए। हमारा यहाँ बाईपास का नीचे ऑप्शन था तो यहाँ पर हम ये लगा दे रहे हैं। ये नहीं जो ये हमेशा यूज होएगा नल, कभी-कभी यूज होगा चेक करने के लिए बस, बाकी ऑफ रहेगा। अब यहाँ पर जो है हमारा पाइपलाइन पूरा कंप्लीट हो चुका है, बस टेस्टिंग चालू है, मतलब कहीं लीकेज वगैरह है कि नहीं वो सारा चीज़। अब सॉल्ट टैंक का जो एक पाइप है वो हम दिखा देते हैं। ये जो पाइप है हम फिटिंग का आपको दिखा नहीं पाए हैं क्योंकि ये सॉल्ट टैंक में फिटिंग जब हुआ है हम थे ही नहीं, इसके वजह से बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर ये जो केप है ना, आपको इस केप को आपको सिर्फ खोलना है और इस साइड्स के अंदर से आपको पाइप आएगा एक, बस इसमें प्रेस कर देना है। कैसे, जैसे कि वो आर ओ आर ओ का पॉइंट आता है ना, एक्वागार्ड वगैरह का, एक फ्लेक्सिबल प्रेस करना है उसमें। और यहाँ पर देख लीजिए नमक का टैबलेट है, उसके अंदर से पानी आएगा और यहाँ पर ये गिरेगा, ठीक है। ये सारा चीज़ बहुत ही सिंपल है सॉल्ट टैंक का। ऐसे नहीं इसमें पानी ओवरफ्लो हो जाएगा। इसमें आप देख लीजिए एक बॉल कॉक system जैसा दिया है, उसका लिमिटेड पानी आएगा, उसके बाद ये रुक जाएगा और पानी भरेगा नहीं। जो एक बॉल कॉक का काम होता है उस तरीके से ये काम करेगा। अब ये चेक हो जाने दीजिए, उसके बाद इसका एक कंप्लीट वीडियो आपको पूरे इसी के साथ ऐड कर दूंगा, आपको समझ में अच्छा से आएगा। क्योंकि यहाँ पर एक दो चीज़ हम एक्स्ट्रा कर चुके हैं, बल्ब लगाए हैं, तो वो चीज़ देखकर आप कंफ्यूज ना हो। तो इसे हो जाने दीजिए, उसके बाद हम वीडियो बना लेंगे। देखिए यहाँ जो है पूरा Softener रेडी हो चुका है। इसका पाइपलाइन थोड़ा समझाऊंगा, दो तीन चीज़ जो है अलग है वो चीज़ भी बताऊंगा। मतलब क्या है ना, आप कंफ्यूजन ना हो इसकी वजह से वो चीज़ बताना पड़ेगा। अब इसका जो पाइपलाइन है ना, ये आप दो लाइन देख रहे हो यहाँ पर, ये दोनों जो है हमारा इनलेट का है, एक कॉर्पोरेशन का डायरेक्ट है, एक हमारा स्टोरेज टैंक है नीचे अंडरग्राउंड उसका है। तो उससे हम लोग यहाँ पर इसमें कनेक्शन देकर ये इनलेट गया है। इनलेट में यहाँ यूनियन दे दिया क्योंकि यहाँ पहले का कनेक्शन थोड़ा सा डिफरेंट था। फिर ये जो आपका ये है ना Softener, इस Softener को पहले इस साइड रखा गया था, फिर हटाया गया है। थोड़ा सा हटाया क्यों गया है मालूम है? ये जो केबल आप देख रहे हो बोर्ड, ये केबल शॉर्ट पड़ रहा था तो उसके हिसाब से फिर हटाया गया। तो यहाँ कटिंग करके कपलिंग मारा, वो जाने दीजिए। खैर पाइपलाइन का system ये इनलेट वाला है लाइन, और ये जो है आपका आउटलेट है। इनलेट में यहाँ एक एनआरबी दिया, ये आप एनआरबी किस तरीके से दिया देख लीजिए। ये जो है आपका स्विच एनआरबी है, ठीक है, स्विच वाल्व, जिसका एरो आप देखेंगे ना ऊपर की साइड है, यहाँ देख लो आप, शायद दिख रहा है आपको, मुझे तो कैमरा में नहीं दिख रहा है। तो वहाँ पर है एनआरबी, ये पानी ऊपर की साइड जा रहा है और इनलेट होएगा यहाँ पर। यहाँ इनलेट का ऑप्शन आपको दिखाया था पहले, ठीक है, ये इनलेट है। और ये जो आपका है एक्स्ट्रा प्रेशर जो होगा इससे निकलेगा। ओके, एक्स्ट्रा प्रेशर मतलब समझ लीजिए आपका जो नीचे पंप लगा है ना, ये जो इनलेट में से पंप आ रहा है वो अगर चार के जी प्रेशर देगा, अगर इसमें तीन के जी प्रेशर कंट्रोल करेगा ना, तो वो जो एक के जी प्रेशर है वो स्वान नेट वाल्व से निकाल के ड्रेन में निकालेगा, ठीक है। सर पानी कर देंगे। और यहाँ पर देख लीजिए इसका कनेक्शन किया इनलेट में, और वो कनेक्शन कहाँ आया, ऊपर से यूनियन देकर फिर ये जो आपका ड्रेन लाइन है, ये ड्रेन वाला है, ठीक है, ये ड्रेन लाइन में यहाँ यूनियन दिया, उसमें इंटर कनेक्शन कर दिया। और ये दोनों पाइप किधर जा रहा है, ये आपका जो है नीचे से जाके ड्रेन में जाके कनेक्शन हो गया। कौन सा ड्रेन, यहाँ पर देख लो, ये आपका वेस्ट पाइप जो नानी ट्रैप होता है उसमें जाके कनेक्शन हो चुका है ये वाला लाइन। ओके, अब जो है ये चीज़ में आप दो अलग अलग भी ड्रेन कर सकते हो। कैसे, समझ लीजिए आपका एक्स्ट्रा प्रेशर ये निकलता है ना, जो हम बोल रहे थे अगर चार के जी प्रेशर रहेगा इनलेट में और ये तीन के जी प्रेशर लेगा तो आपका ये पानी जो है क्या वेस्टेज हो जाएगा, ड्रेन में जाएगा। इससे आप सेफ्टी कर सकते हो। ये पानी को आप सेव करके यहाँ दो अलग लाइन देकर, इस ड्रेन का आप ड्रेन में कनेक्शन कर दीजिए नाइन ट्रैप में, और ये वाला पानी आप फिर से जो है ये वाला लाइन का टैंक में जाके दे सकते हो, क्योंकि वो पानी आपका बचत हो जाएगा, वेस्टेज नहीं जाएगा। ये system आप कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ एक एनआरबी है और ये जो है आपका मल्टीफंक्शन बल्ब है, ये स्विच बल्ब है। ये दोनों का system एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा। यहाँ ये क्यों दिया, क्योंकि ये वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन में ऐसा एनआरबी लगता है। ये इसलिए दिया क्योंकि इसमें प्रेशर जो है अच्छा खासा मिलता है, इसमें प्रेशर थोड़ा डाउन मिलता है। और ये किस पोजीशन में देना चाहिए वो चीज़ का वीडियो एक बनाया हूँ, लेकिन और भी एक बनाऊंगा डिटेल्स के साथ, वो आपको समझ में आसानी से आ जाएगा। और ये जो है अपना बाईपास लाइन है, मतलब समझ लीजिए आपका ये जो softener मेंटेनेंस कभी होगा ना, तो आप क्या कर सकता हूँ, यहाँ से ये बल्ब बंद कर दो और इस साइड वाला बल्ब जो है वो बंद कर दो और इसे खोल दो, तो डायरेक्टली आएगा, softener का वर्क नहीं करेगा, इधर से वो निकल जाएगा आपका आउटलेट में। अब यहाँ जो बल्ब दिया ना, इसे आप दिमाग मत लगाइए, ये आप बल्ब आपको देना नहीं पड़ेगा, ये हम इसलिए दिए हैं, इसका जो लाइन है यहाँ पर टैंक जो है ना, टैंक हमारा यहाँ पर है, ये जो है हमारा टैंक है, ओके। ये देख लो, ये जो पाइप है ना, यहाँ पर बहुत काट छाड़ है, ये बाईपास है, एक डायरेक्ट टैंक से जा रहा है, एक इधर से जाके आपका किस में जा रहा है, वो softener के लाइन में ये वाला गया है। लेकिन ये जो लाइन है यहाँ से एक टी मार के इस वाले लाइन में जो है कनेक्शन हुआ है। अब ये वाला जब भी पानी जाएगा तो उधर रिवर्स मारेगा, उस रिवर्स मारेगा, इसके वजह से इसके वजह से यहाँ पर क्या किया हूँ हम लोग, बल्ब दे दिया। अगर हम लोग बाईपास लाइन ये वहाँ कभी softener ख़राब हुआ, इधर से बाईपास हम लोग लेंगे नहीं, यहाँ बल्ब बंद कर देंगे, वहाँ से हम लोग चालू करेंगे तो ये बाईपास का काम नहीं करेगा, वहाँ से मेरा पानी चल जाएगा। बस ये system से हम किए हैं। बाकी बाईपास अगर लाइन देना चाहते हो तो इस तरीके से दे दीजिएगा, और यहाँ बल्ब देने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ आपका पाइपलाइन का system से होना चाहिए, लेकिन वहाँ जैसा कनेक्शन हुआ है वैसा तो आपका नहीं होगा। हम लोग थोड़ा एक्स्ट्रा सोचे हैं, जब अगर softener ना आए, क्योंकि ये काफ़ी दिन बाद आया है, इसकी वजह से हम लोगों का वो system से काम हुआ है। बाकी इस सब का जो सेटिंग है softener वाले आके करते हैं, तो वो सारा सेटिंग जो है softener वाला आकर किए हैं और फिटिंग हो चुका है। अभी पानी जो है चालू है कंटिन्यू। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया, लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।